कुछ नामी एजेंट्स की इंटरव्यू भी की, फिर उन्होंने स्पेशली बठिंडा की एक मार्केट में तो अजीत मार बाजार, I don't remember, वो दिखाया जहाँ पे 80 टू 90 परसेंट जो है Ielts centre, study visa immigration companies के ऑफिसेज थे। Post study work permit Canada ने बंद किया, स्ट्रिक्ट कर दिए रूल अपने, और Student Visa मार्केट को एक ही कंट्री था जो ड्राइव करता था, वो था canada. और canada लगातार 2005-6 से एक कॉन्टिन्यूस पेस पे चल रहा था। दोस्तों, कल मैंने एक डॉक्यूमेंट्री देखी जो बीबीसी पंजाबी हाँ ने बनाई थी, एंड उसमें उन्होंने आ, कुछ नामी एजेंट्स की इंटरव्यू भी की, फिर उन्होंने स्पेशली बठिंडा की एक मार्केट में तो अजीत मार बाजार, I don't remember, वो दिखाया जहाँ पे 80 टू 90 परसेंट जो है Ielts centre, study visa immigration companies के ऑफिसेज थे। एंड they showed कि पिछले विद इफेक्ट फ्रॉम जनवरी 2024 जब से ये जीआईसी डबल हुआ है और जो पब्लिक पार्टनरशिप कॉलेजेस थे जो पीपीपी उसमें थे, वो उनको post study work permit Canada ने बंद किया, स्ट्रिक्ट कर दिए रूल अपने, और spouse visa के लिए मास्टर्स कहते जो मास्टर स्टूडेंट्स हैं उन्हीं को मिलेगा। ये सारी चीज़ें जब से आई हैं तब से मार्केट में बहुत ज़्यादा इम्पैक्ट आया है। और स्टूडेंट, क्योंकि Student Visa मार्केट को एक ही कंट्री था जो ड्राइव करता था, वो था canada. और canada लगातार 2005-6 से एक कॉन्टिन्यूस पेस पे चल रहा था, because Canada was a country which was offering permanent residency very easily as compare to other destinations. तो ये बहुत अच्छी uh, है, उसके बारे में काफ़ी चीज़ें आप अगर गूगल करोगे आपको मिल जाएगी, because we are not authorise to put the that story on our channel. तो जो चीज़ें सामने निकल के आई वो ये थी कि एक तो वहाँ पे खर्चा जो है वो पहले से बढ़ गया है, यानी कि जीआईसी डबल होने की वजह से जो इन्वेस्टमेंट है पेरेंट्स की वो बढ़ गई है। नंबर दो, part time job opportunities Canada में वो कह रहे हैं कि पहले से बहुत कम है, बच्चे स्ट्रगल कर रहे हैं, they are not able to find a decent job. अब ये ओवरऑल सिचुएशन मैं मानता हूँ ये सिचुएशन है, बट फिर भी कुछ लोग हैं, कुछ अब जैसे मेरा एक बहुत ही क्लोज बेस्ट फ्रेंड है, उसकी बेटी जा रही है क्योंकि उसको प्लान उसने किया हुआ है कि उसने जाना है। कल ही उसका Ielts का रिजल्ट है, प्लस टू अभी पास की है, एट्टी परसेंट उसके प्लस टू में मार्क्स हैं, Ielts में ओवरऑल आठ बैंड है, जाना ही canada है क्योंकि वहाँ पे टोरंटो में रिलेटिव्स रहते हैं, and she chose Humber College, it's a very good excellent choice.
उसके अलावा ऐसी बहुत सारी पॉकेट्स हैं canada में जहाँ पे आपको पार्ट टाइम जॉब अपॉर्चुनिटीज़ हैं। हाँ ऑफ कोर्स कॉस्ट जो है इन्वेस्टमेंट है वो बढ़ गई है तो वो बियर करनी पड़ेगी। बट हाँ अगर आप कॉस्ट कॉन्शियस हो फिर भी canada में quebec ऐसी प्रोविंस है, बहुत मैंने भेजे बच्चे। 2017 से लेके 2021 तक मैंने हज़ारों की तादाद में बच्चे quebec प्रोविंस में भेजे, मॉन्ट्रियल सिटी में भेजे। और सारे with God's grace they are either permanent resident already या वो अपने वर्क परमिट पे। तो quebec हमेशा से उनकी पॉलिसीज अदर प्रोविंसेस से डिफरेंट रही है। अब जैसे आप जानते हैं कि जो जीआईसी है वो बाकी सभी प्रोविंस में बीस हज़ार छः सौ पैंतीस है, बट quebec में अभी भी पंद्रह हज़ार के करीब आपको जीआईसी पे करना है। quebec की जो ट्यूशन फीस है अभी भी तेरह चौदह हज़ार डॉलर साल की tuition fees most of the institutions में है। तो अगर हम इन चीज़ों को लेके चलें, मान लो तेरह हज़ार फीस है और पंद्रह हज़ार अट्ठाईस हज़ार डॉलर है, तो जो cost of sending your kid और जाने की जो canada की है वो बिफोर फर्स्ट ऑफ जनवरी में जितनी थी, अगर आप मॉन्ट्रियल में करोगे तो अभी भी उतनी ही है। यानी कि टोटल आपको अट्ठाईस हज़ार के करीब डॉलर जो है, जिसमें पंद्रह हज़ार आपकी जीआईसी हो गई, तेरह चौदह हज़ार आपके जो ट्यूशन फीस साल की हो गई। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, मॉन्ट्रियल में आपको जॉब्स की बहुत भरमार है, आपको वहाँ पे स्ट्रगल नहीं करना पड़ता जॉब के लिए। एक बहुत बड़ा रीज़न है, एक तो ये इम्पोर्ट एक्सपोर्ट का हब है, वहाँ पे पोर्ट है बहुत बड़ा। फिर उसके बाद more than five thousand IT companies हैं, उसके अलावा बिजनेस भी बहुत है। उसके आसपास के जितने सबर्ब्स हैं, लवाल हो गया, वहाँ पे भी इंडियन कम्युनिटी बहुत रहती है और it's it's a very beautiful city. हाँ, फ्रेंच डोमिनेटेड सिटी है, वहाँ पे फ्रेंच लैंग्वेज पढ़ना इम्पॉर्टेंट है। इवन जो गवर्नमेंट ऑफ quebec है वो फ्रेंच पढ़ने के लिए आपको इंसेंटिव भी देती है, आपको वो आ, पैसे देते हैं अगर आप वहाँ पे जो गवर्नमेंट की लैंग्वेज की स्कूल्स हैं वहाँ पढ़ते हो, आपसे पैसे नहीं लिए जाते पढ़ने के, उल्टा आपको पढ़ने के पैसे दिए जाते हैं। और एक और चीज़ आपको बताता हूँ, अगर आप quebec में जाके वहाँ पे दो साल पढ़ते हो और अपने फ्रेंच पढ़ी हुई है तो आपको प्रोविंशियल पीआर सिर्फ 45 दिन के अंदर मिल जाती है पढ़ाई करने के बाद। तो ये सारी चीज़ें जो हैं वो अभी भी quebec को, मॉन्ट्रियल सिटी को दी मोस्ट फेवर्ड डेस्टिनेशन बनाती हूँ इन टर्म्स ऑफ स्टूडेंट की value for money, return on investment, और अगर हमारा पीआर ही मेन एम है। और वर्ल्ड की टॉप की यूनिवर्सिटीज़ में अगर मैं बात करूँ तो टॉप फिफ्टी में यूनिवर्सिटी आती है मैकगिल यूनिवर्सिटी, वो भी मॉन्ट्रियल में ही है। तो ये एक ऑप्शन है जो आप देख सकते हो।
क्योंकि हर बच्चा तो ऑस्ट्रेलिया के लिए क्वालिफाई नहीं होता, उतने फंड्स नहीं होते, उस तरह के प्रोफाइल नहीं है। uk आप जाना नहीं चाहते और कहीं आप जाना नहीं चाहते, तो canada में कुछ पॉकेट्स हैं जो अभी भी मेरे हिसाब से अट्रैक्टिव हैं। अगर आप इसके बारे में सोच रहे हैं और जानकारी चाहते हैं तो आप हमारे दिए हुए नंबर्स पे कॉल कर सकते हैं, हमारी टीम के साथ संपर्क कर सकते हैं और अपनी एप्लीकेशन नेक्स्ट अवेलेबल इनटेक के लिए अप्लाई कर सकते हैं। Thank you so much.